दोस्तों आपको पता है कि अगर आप अडानी, अंबानी, बिल गेट्स, वारेन वुफिट और इनकी जैसे कई अमी लोगों से इनकल सारा पैसा ले लो और आप इसे दुनिया भर के हर एक इंसान में बराबर बराबर बाट दो पिर भी कुछी सालों के अंदर वास सारा पैसा इन सभी अमी लोगों की जेब में वापस चलाएगा और आप फिर से वैसे ही बन जाओगे जैसे आज हो और क्या आप जानते हो इसकी पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या है तो इसका अंसर है एसेट्स, रोबर्ट की उसाकी कहते हैं एक ऐसा इंसान जिसके पास अपनी नॉर्मल इंकम से एसेट बिल्ड करने की या पैसिव इंकम जनरेट करने की स्किल होती है वहीं लाइफ में फाइनिशल फीडम को अच्छीव कर सकता है और अच्छी वेल्ट बना सकता है क्योंकि पैसिव इंकम देने वाले जितनी ज आसेट के बारे में सबसे पहला आसेट आता है कैश आपके बैंक में पड़ा कैश आपको इंट्रेस्ट तो दे रहा है हलाकि 4-5 प्रतीशत का इंट्रेस्ट जो बैंक आपको दे रही है आप उससे मार्केट इंफलेशन को कभी भी बीट नहीं कर पाऊगे कैस आज भी सी कंपनीज की और बहुत से इन्वेस्टर की टॉप प्रियोर्टी है अब आप इस आर्टिकल में देखिए रिलाइन्स कंपनी के पास दो दसमलों एक लाग करोड का कैस रिजर्व है सेम ऐसे ही टाटा ग्रूप भी हर साल सतर हजार करोड रुपे का कैस रिजर्व करता है अब लोगों का मानना होता है दुनिया पॉर्चुनिटी की खदान है इसलिए जब भी आपके पास कोई अच्छी पॉर्चुनिटी आए तभी आपको उस अपॉर्चुनिटी का फाइदा तुरंत मिल सकता है और दूसरा रीजन है तो अर्न हाइं ट्रेश्ट कैस होने से आ एडि रहना चाहिए नाव एसे नमबर टू रियल इस्टेट अब रियल इस्टेट एक बड़ा एसेट है जिसकी दो मेंली रीजन है नमबर वन रेंट पेमेंट जैसे जैसे लोगों की पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे लोग अपने बिजनेस को भी एक्स्पेंड करते जा रहे हैं अब घर सिर्फ लोग रहने के लिए ही रेंट आउट नहीं करते हैं बलकि स्टूडियो खोलने के लिए एडुकेशन सेंटर के लिए पीजी के लिए इस्मॉल बिजनेस खोलने तक के लिए इसे लेते हैं तो ऐसे में अगर आप थोड़े स्मार्ट हो तो ऐसी किसी property में invest करके आप मन्थली अच्छा खासा amount earn कर सकते हो और आपको मन्थली passive income मिलती रहेगी और इसके साथ ही real estate का दूसरा advantage यहा है appreciation जिस हिसाब से दुनिया की जनसंख्या बढ़ रही है उसी हिसाब से real estate market में भी काफी तेजी आ रही है क्योंकि जितने ज्यादा होगा और क्योंकि इसकी demand बढ़ती जा रही है इसलिए property के prices भी तेजी से बढ़ रहे हैं अब बात करते है real estate investment की नमबर वन office building जिसमें लोग आके अपना काम करेंगे और बदले में आपको rent देंगे दूसरा commercial building जहां पर business आकर अपने products और service को बेचेंगे और आपको rent देंगे जिसमें इसमें आप को farming कर सकते हो कोई school या college या फिर बिल्डिंग भी बना सकते हो जिससे आप बहुत सरफ ऐसा कमा सकते हो जब government या commercial business को cash investment की need होती है तब वो interested investors को bond issue करते हैं और इसी bond के बनले government of private companies अपने investor को हर महीने एक central amount पे करने का वादा करते हैं bond में invest किसी भी investor के लिए एक super save investment साबित हो सकता है bonds में invest वो लो करते हैं जिने long term में एक अच्छा secure return चाहिए होता है bond में आप usually minimum 10,000 से investment कर सकते हो और government bond आपको usually 6-8% की return भी देता है why corporate bonds आपको 8-12% की return offer करते हैं बट इन में risk थोड़ा ज्यादा होता है government bond से इसलिए higher interest देती हैं इसी की साथ कई सारे tax savings bonds भी होते हैं जिसमें आप invest कर सकते हो जो आपको tax benefit की 7-5-6% की return भी provide कराते हैं now asset number 4 stocks दोस्तों stock market में listed stocks में invest करके आप उन companies से जूड़ सकते हो जिससे जब companies grow हो जाती हैं तो बदले में आपका investment भी grow होता जाता है और साथी companies को जब जादा profit होता है तो companies आपको dividend भी देती हैं जैसे कि Warren Buffett सर को हर हवते 47 million dollar का dividend मिलता है और stocks में invest करने का दुसरा फाइदा है stock appreciation जिससे आपकी 1 लाग रुपे की value 50 लाग रुपे तक जा सकती है बट हमेशा ध्यान रखे well research और अच्छे business वाली companies में invest करें तब ही आपका पैसा grow हो सकता है Now asset number 5 mutual funds and index fund Index fund यानि ऐसे fund जो देश की top 50 और top 30 companies में पैसा लगाते हैं Census और Nifty 50 Index India के दो major indexes हैं अपनी wealth को increase करने के लिए हर इनसान चाता है कि वो देश की best to best companies में अपना पैसा invest करें Index fund इसका सबसे better option हो सकता है आप इसमें मन्थली SIP करकी invest कर सकते हो जैसे कि अगर आप इसमें 6000 रुपे मन्थली SIP करते हो वो भी पूरे 25 सालों के लिए जिसमें आपको on an average 13% के rateन मिल जाते हैं तो आपकी investment value ग्रो होकर 1.36.000.000 रुपे बन जाएगी और अगर आप अपनी investment अपनी early age में start करते हो तो आपको इससे और भी ज्यादा benefit मिलते हैं जिससे आप उतने ही जल्दी financially free बन सकते हो और अगर आपके पास demand account नहीं है तो description में दी हुई link से आप अपना demand account open कर सकते हो वो भी बिल्कुल free में अगर आपके पास कोई equipment है कोई ऐसी चीज जो दुसरों का काम आसान कर सके तो उसे rent पर देखकर आप अपने लिए एक passive income source बिल्ड कर सकते हो जैसे कि एक अच्छा camera, कोई musical instrument, एक extra car या bike जैसी चीजों को आप Ola या फिर Uber के platform के जरीए rent out करके आप मन्तली अच्छा खासा amount भी earn कर सकते हो asset number 7, pattern pattern एक बहुती underrated और amazing asset है जिसका मतलब है कि जब भी आप कोई नया invention करते हो या unique product लाते हो तो उसके लिए आप patent फाइल कर सकते हो या एक तरह का document होता है जो बताता है कि आप इसके rightful investor हो और जैसे कोई company या entity आपका वो invention या product यूज़ करती है तो उसे आपको पैसा पे करना पड़ेगा otherwise आप उस पे case भी कर सकते हो asset number 8, trademark जैसे patent आपकी invention को protect करता है ठीक उसी तरह trademark आपकी symbols, words और phrases को protect करता है आज की इस competitive business की दुनिया में scams of fraud की chances भी same rate पे increase हो रहे है ऐसे में हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि हमें अपने ब्रांस को अपने लोगों को protect करके trademark का सही उसकरना चाहिए इसका best example है the taste of India Amul Amul ने ये catch phrase trademark करवा रखा है और इसी catch phrase से Amul ने काफी financial gain भी हासिल किया कि इसी तरह Tata Group ने भी अपने लोगों का trademark करवा रखा है answer number 9 brands दोस्तो brands नाम इसलिए बनाया गया जब कोई customer उसे consume करे उसे use करे तो उसके मन में एक impression बन जाए कि वा premium कीजी use कर सकता है brand एक तरह का effort है जिसे company खोप सारा पैसा और time देकर build करती है एक brand की value कितनी ज़ादा हो सकती है आप इस बात से सोच सकते हो कि जारा और MRF जैसे brands की वज़े से ही पूरी company को बहुत सारा profit हो जाता है now asset number 10 people हमें से अक्सर लोग business अपने employees की और अपने आसपास के लोगों की value नहीं समझ पाते और उनकी कमी हमें तम महसूस होती है जब वो चले जाते है देखो एक बात हमेशा याद रखना या brands value ये goodwill ये सब बनते हैं company के नाम पे ही और इससे फाइदा भी company को ही होता है पर इसे बनाने वाला एक employee होता है जो पहले दिन से brain starming करके fund सिखटा करके test train करके एक product को launch करता है वो लोग ही होते हैं जो एक company को successful बनाते हैं जो किसी इंसान को successful बनने में मरत करते हैं आपको क्या लगता है कि Apple का इतना successful होने का क्या कारण है वो है उनकी employees और उनकी team कोई भी बड़ा सा बड़ा इंसान देख लो उसने अपना अकेले business बिल्ड नहीं किया है उसकी success के पीछे reason है उसके आसबास के अच्छे लोग नाव एसे नमबर 11 raw material and commodities दोस्तो अच्छी lifestyle जीने के लिए हमें पैसे ही नहीं साथी साथ commodities की भी जरूरत पड़ती है और अमीड लोग इस बात को अच्छे से समझते है इसलिए वा gold, aluminium, steel, oil जैसी commodities में खुब heavily पैसे invest करते है रॉबर्ट के उसाकी खुद भी commodities को ज्यादा प्रफे करते है साथी जब भी stock market में गिरावत देखने को मिलती है तब भी लोग खुब जम कर invest करतें commodities में क्योंकि एक safe investment option होता है आज कल digital दुनिया का जमाना है हर कोई अपने mobile और computer इसके से चिपका रहता है ऐसे में digital asset जैसे की documents, audio, book, video, digital courses, songs and apps आपके लिए एक valuable asset साबित हो सकते हैं आज की date में information का overload है सबके पास काफी road data और raw knowledge है ऐसे में अगर आप कोई भी book लिखते हो या कोई blog post लिखते हो तो बस आपको right marketing tool ढून कर काम पे लग जाना है maximum audience को reach out करना है और अगर एक भी product run हो गया तो आपका brand name बिल्ड होने में time नहीं लगेगा और दोस्तो इससे भी आप बहुत पैसा कमा सकते हो songs और content की case में या चीज तो और ज़्यादा scalable है जिससे हर दूसरा वेक्ट यूटूब या अन्य social media platform से पैसा छाप रहा है so you can also try बढ़ ध्यान रखें आप जो भी करें वो योनीक होना चाहिए now asset number 13 royalty मालो आपने कोई book लिखी जो आपने time की best seller चली गई अब उस book के rights को कोई भी movie studio खरीना चाहता है ताकि वह उससे कोई अपना show बना सके तो इसके बदले में आपको total collection का कुछ हिस्सा मिलेगा और उससे आगे जितने चीजे होंगी उसका total revenue का भी कुछ हिस्सा आपको मिलता रहेगा और इतना ही नहीं royalty में एक term होता है जब कोई TV show बहुत ज़्यादा popular हो जाता है और multiple broadcasts उनके rights खरी लेते हैं तो जितनी बार वो show run किया जाएगा उतनी बार actors और writer को पैसा मिलता है answer number 14 unique rights इंडिया में कुछ specific places की लोगों के पास एक advantage है जिसे हम geographic indication भी बोल सकते हैं और ये GI आपके लिए बहुत बड़ा asset साबित हो सकते हैं GI एक सरह का अधिकार है जो एक specific reason की लोगों को दिया जाता है ताकि वा अपने geographic location पर authentic और unique product create कर सकें और उससे आपको करोडों का फाइदा हो सकता है answer number 15 mind mind हमारा सबसे बड़ा asset है हम जो कुछ भी सोचते या करते हैं उसे सबसे ज़्यादा जिसका काम होता है वह है हमारा दिमाग और इसलिए अगर आप अपने mindset को सही दिसा में सोचने पर मजबूर करोगे तो आप हजारों करोडों की wealth हसानी से create कर सकते हो mindset वर्ड जुडा होता है mindset आपका mindset rich mindset वाला होना जाहिए जिससे कि आप वाकई में अमीर बन सको ना दोस्तो आज के लिए बस इतना है अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें